कल एक खबर आपने देखी थी जिसमें महराज मलिक और साथ में एक Gujjar Family थी और जिस तरह से वो कह रही थी कि हमारी ज़मीन जो है हड़पी गई है। चलिए आज फिर वो यहीं पे है, दूसरा दिन चल रहा है। चलिए इन्हीं से जानते हैं कि आखिर दो दिन से ये डीसी ऑफिस के अंदर बैठे हुए हैं और इन्हीं से बात करूंगा और इन्हीं के लड़के भी हैं ये। सर क्या नाम है आपका?
लियाकत अली।
लियाकत जी, कितनी उम्र है आपकी?
मेरे को पैंतीस चौंतीस साल आसपास।
क्या हुआ था मतलब पूरा, और कल से आप यहीं पे बैठे हुए हैं?
जी सर।
कोई मिलने आया, कोई एडमिनिस्ट्रेशन?
सर यहाँ कोई नहीं, कोई नहीं आया।
आपको बुलाया गया अंदर डीसी ऑफिस में, मतलब क्यों बैठे हैं आप सब लोग?
मैं तो कल डीसी के पास गया था एक दरखास्त लेके इंसाफ के लिए, तो उसने दिया एसीआई के लिए। एसीआई ने भेज दिया हमें तहसीलदार के लिए।
एसीआर ने?
जी जी।
अच्छा।
तो उसने भेज दिया तहसीलदार के लिए।
अच्छा।
तहसीलदार वहाँ मिला ही नहीं है, तो वहाँ से मैं फिर वापस आ गया।
आज तहसीलदार कहाँ पे गए थे आप?
वो मैं तहसीलदार वहाँ है ही नहीं दफ्तर में, उधर हो रही था कोई लड़का, तो उसने बोला तहसीलदार कल आएगा।
आप मुझे पूरी कहानी बताइए, जब आप यहाँ से घर छोड़कर पंजाब चला गए थे, यानी मिलिटेंसी के दौरान में पूरी फैमिली कौन कौन लोग थे आपके साथ जो पंजाब चला गए थे उस टाइम पे?
जी सर, बात ऐसे है, जब हम मिलिटेंसी में इधर से गए उस टाइम मैं बहुत छोटा था, दो साल का था।
दो साल।
जी सर, मेरा छोटा भाई है वो थोड़ा छोटा था मेरे से, कोई पंद्रह बीस दिन का फ़र्क होगा।
अच्छा।
नहीं आप कोई बीस दिन का फ़र्क होगा, मैं दो साल का था उस दिन।
अच्छा, मतलब पंद्रह पंद्रह बीस दिन मसा हुए थे जन्मे हुए?
जी, ये बीस दिन का था तो मैं दो साल का था।
अच्छा।
तो यहाँ से मिलिटेंसी हो गई, जब इनके मिलिटेंट खुद तैयार हो गए, घर के मिलिटेंट हो गए, इन्होंने मेरे बाप को उठाया जंगल से, लेकर पीटा, वहाँ से वहाँ से भगा दिया पंजाब में। तो हम वहीं पंजाब में रहे, वहीं मेरा बाप भी मर गया एक साल के बाद, उससे मार से वो मर गया।
अच्छा।
जब
और कौन कौन था मतलब आपके साथ में, दादा दादी कोई और?
नहीं, दा, दादा दादी पहले चले गए थे, हम वापस एक बार इन्होंने भेज दिए, वापस आए थे मुड़ के एक बार, हम फिर भी एक बार हम हमारे साथ ऐसे ऐसा हादसा एक साथ पहले भी हुआ था ऐसा।
अच्छा।
ज़मीन इन्होंने छीन ली थी, दोबारा मेरे मामा जी ने केस करके दोबारा इनसे जगह हमारी वापस कर ली, मेरा हिस्सा जो चौथा था वो वापस किया था। तो हम जब वापस आ, आज आए, हम वापस यहाँ से बोलते हैं भैया बारह साल हो गए केस करते हैं हमें, हमारी सुनवाई कहीं नहीं हो रही है। डीसी के पास भी गए, डीआईजी के पास, डीआईजी के डीसी दफ्तर में, एसएसपी के पास भी गए, मेरी माँ गई है केस लड़ने, किसी ने हमारी सुनवाई नहीं।
लगभग दस साल हो गए मतलब आपको दफ्तरों के चक्कर लगाते लगाते।
जी जी सर, आप तंग आ गए हम हम थक गए, हम कहाँ जाएंगे अब?
फिर क्या सोचा आपने कि डीसी ऑफिस के बाहर ही बैठ के अपनी डिमांड करते रहेंगे जब तक इंसाफ नहीं मिलेगा?
सर और कहाँ जाएंगे इसके बाद हमारे जी सर, चाचे है वो, लेकिन चाचे मार गए मेरे।
चाचा शाचा भी थे कोई?
एक चाचा है वो जो पंजाब में रहता।
ऐसा तो नहीं था मतलब कि चाचा शाचा ने आपकी ज़मीन बेच दी या किसी ने बेच दी उस टाइम पे?
देखिए सर, अगर चाचे बेच सकते तो अपना हिस्सा बेच सकते, हमारा थोड़ा बेच सकेंगे चाचा।
अच्छा।
जी, हम तो चाचों का हिस्सा मांगते नहीं, हम तो अपने हिस्सा मांगते।
आपका अपना हिस्सा कितनी कनाल ज़मीन होगी?
सर उसमें हमने कभी मिनती तो नहीं की है, लेकिन लगभग बीस इक्कीस कनाल होगी हमारी।
अच्छा बीस इक्कीस कनाल इतनी थी आपकी वाली मतलब टोटल जो थी अस्सी कनाल थी।
अस्सी अस्सी चौरासी कनाल थी वो टोटल कुल मिला।
अगर वो टोटल उन्होंने अगर नहीं बेची हो तो फिर आपकी वाली बीस या तीस कनाल बची हुई है मतलब।
जी जी सर।
अच्छा मुझे ये बताइए जो ये बीस तीस बीस साल का गैप था इन बीस सालों में आप लोग जो है पंजाब में रहते थे या कहाँ रहते थे? मतलब कैसे अपने पेट पालते थे क्या करते थे?
सर पहले तो हम छोटे थे, हमारी माँ मांग शांग के हमें पालती थी। जब हम होश में आए, हम अपना ज़मीन लगे, माँ को पूछने लगे हमारा घर कहाँ है, मकान कहाँ है, ज़मीन कहाँ है। माँ ने बोला भी फलानी फलानी जगह हमारी ज़मीन है। जब इनके पास आए हम तो ये आगे से हमें दाड़ा धमकी लगे देने, आगे गाली देते थे, धमकी देते। कभी मुझे बोलते हैं भी दो लाख ले लो, ढाई ले लो, तीन ले लो, ज़मीन तुझे नहीं मिलेगी। हमारे पास बहुत आए, बहुत चले गए ज़मीन लेके, यहाँ ज़मीन इधर ही रहेगी, आप क्यों अपनी बर्बादी करा रहे हो यहाँ आके।
अच्छा।
तो हम डरते कहाँ जाएंगे।
चलिए ये तो आपने कहानी बताई कि मतलब कि जब आप जन्मे थे दो साल के थे और आपका भाई जो था बीस दिन का था और आप पंजाब चला गए और मम्मी ने आपके जो है मांग मूंग के वैसे जैसे करके आपको पाला पोसा ठीक है?
जी सर। जी। जी सर।
और शादियाँ वगैरह कैसे की आपने मतलब कहाँ से की है?
सर शादी कैसे करते हैं, हमारे पास कुछ होता तो नहीं है, ऐसे शवारे लेके मस्जिद में जाके निकाह करा देते हैं।
अच्छा।
और इतने तो हमारे पास औकात नहीं थी जो हम शादी करा सकते धूमधाम से, इतने हमारे पास नहीं थी कुछ भी मतलब।
अच्छा। अच्छा आप मुझे बताइए कल आप दोपहर से यहाँ पे बैठे हैं कल मैंने आपकी खबर भी की थी उसके बाद जो है कुछ खाने शाने के लिए कोई आया यहाँ पर या कोई बंदा कोई पूछने यहाँ पे डीसी ऑफिस के अंदर इतना पूरा परिवार का कुंबा जो है Gujjar Family का ऐसे आपको क्या लगता है कि गवर्नमेंट जो कह रही है कि मतलब कि गुज्जरों की जो है बहुत सारा पैकेज आ रहा है बहुत सारी चीज़ें आ रही है क्या वो पैकेज मिल सकता है आपको? क्या आपको उम्मीद है यहाँ के एडमिनिस्ट्रेशन से यहाँ के गवर्नर से या यहाँ के नेताओं से या किसी से उम्मीद है?
सर देखिए, पहले तो उम्मीद लगा के बैठे हैं यहाँ, जब यहाँ से इंसाफ नहीं होगा हम गवर्नर के पास भी जाएंगे, हम हर जगह जाएंगे। हम जब हमें कहीं इंसाफ नहीं मिलेगा फिर हमारे जीने का हक भी कोई नहीं रहेगा।
आज मैंने सुना कि आपको यहाँ से आ, कहा गया था कि बाहर निकल जाओ यहाँ पे मत बैठो। आ, ये चीज़ क्या हुआ था क्या बोला था?
सर मैं तो था नहीं इधर, लेकिन मेरी बाकी परिवार इधर ही था। मैं तो वहाँ गया था कारा में।
चलिए चलिए इनसे पूछते हैं क्या नाम है आपका?
मोहम्मद बिलाल है जी।
क्या कहा था? एसीआर ने क्या कहा यहाँ से?
सर हमारे को मेरी माँ को और मुझे बुलाया इधर ऊपर, बोलते इधर क्या कर रहे हो? मैं कहा सर हम कल से आए हैं इधर, मतलब आप दिया भाई मेरा गया है तहसीलदार के पास, तो बोलता है इधर इधर थोड़ा होगा कुछ भी आपका, आप जाओ घर में। मैं कहा सर हमारे पास तो ठिकाना नहीं है सर, घर ही नहीं है, हम कहाँ जाएंगे, घर से बेघर हो गए हैं।
घर ही नहीं है।
तो जो ज़मीन है हमारी तो वो सर उधर है, तो उन्होंने दबाई है। तो बोलने लगा है, तहसीलदार को फ़ोन किया, तहसीलदार बोलने लगा है कहाँ है, बोलने लगा है जी इनका कुछ भी नहीं है। तहसीलदार ने ये बात बोली है, बोलता है वो उसको भेजा मैंने भाई के लिए बोला, मेरे के लिए।
तो वो बोलने लगा एस सी आर बोलने लगा, आप जाओ, कोई बात नहीं, तहसीलदार मेरे अपने भाई को मेरे पास भेजना। ये बात हुई है सर। उन्होंने बोला, इधर इधर मत रहो, इधर आते हैं, साहब लोग आते हैं, ये है, वो है, इधर आप अंदर मत रहो, आप बाहर रहो इधर से। कहाँ जाए?
चलिए, जिस तरह से ये कह रहे हैं कि ए सी आर डोडा जो है वो कह रहे थे कि साहब लोग आते हैं और यहाँ पर ना रहिए। आप मुझे बताइए, आपको यहाँ से तहसीलदार के पास क्या ये इधर से इन्होंने भेजा था या खुद गए थे आप?
नहीं नहीं, हम भेजा था हमें।
क्या?
बस वहाँ पर मिला नहीं, वहाँ है ही नहीं है।
लेकिन वहाँ पे नहीं मिले आपको तहसील?
जी, वहाँ पर मिला ही नहीं हमें, हम इन्होंने भेजा, हम उधर गए।
खाना शाना कहाँ से खा रहे हैं अभी दो दिन से?
अभी इस रात को खाना सी आर पी वालों ने भी खिलाया, पुलिस वालों ने भी खिलाया, तो सुबह का मुझे पता नहीं है कि परिवार ने खाया या नहीं।
सुबह कुछ नहीं खाया सर हमारे, सुबह का कुछ भी नहीं खाया, बैठे हैं मतलब ऐसे।
कितने पैसे पड़े हुए हैं जेब में आपके पास?
कुछ भी नहीं है सर, जो खर्च हमारे पास जो पैसे थे इस केस के पीछे हमने खर्च कर दिए, हमारे को खाने के लिए कुछ भी नहीं है सर।
अब ये जो गाड़ी शाड़ी में आप लोग चलते हैं, मतलब कैसे इधर उधर जाना, कैसे क्या कर लेते हैं?
सर जी देखिए देखिए आप जैसे भाई बहुत मदद कर जाते हैं, कभी दो सौ कभी सौ दे देते हैं, तो हम इनके पीछे, क्यों वो भी हम बाल बच्चे वाले हैं, उनको भी पता है सब। लेकिन हमारे पास ठिकाना नहीं, घर नहीं, तो हम जाएंगे क्या, कमाएंगे कहाँ? घर होता तो हम कमाई करते, बच्चों को वहाँ बिठाते, तो हम सब कमाते भी थे।
आपकी मम्मी तो कहती होगी ना कि एक टाइम था कि आप लोगों के पास ज़मीनें थी, सब चीज़ें थी और कुछ कारण वजह से मतलब कि छिन गया, मतलब कहीं ना कहीं वो चीज़ें सब कुछ आपको वापस मिल जाती है। अगर वो पूरा हिस्सा आपको मिल जाता है तो हो सकता है आपको घर मिल जाएगा, सारी चीज़ें मिल जाएगी।
जी सर, मिल जाए तो बहुत मेहरबानी, हमें मिलनी चाहिए। हम बेसहारा बैठे हैं यहाँ, हमारे पास घर नहीं, ठिकाना नहीं, कुछ नहीं, जाएंगे कहाँ? इसलिए इंसाफ के लिए तो यहाँ बैठे हैं हम। जब हमारा कोई सुनेगा तो हम जाएंगे कहाँ?
ऐसे तो बहुत सारे लोग दावे करते हैं कि हम एक दूसरे की हेल्प करते हैं, रोटी दे देते हैं, मतलब कोई किसी की नज़र नहीं पड़ी अभी तक डीसी ऑफिस में कि इस गुज्जर की एक फैमिली को ग्यारह लोगों को रोटी पहुंचा दें या उनको पूछें कैसे सो रहे हैं, किस पे सो रहे हैं, रात भर ठंड में क्या चीज़ें हो रही हैं।
सर ये अभी तक तो यहाँ कोई ऐसा बंदा कोई नहीं आया हमारे पास जो हमारी हेल्प करेगा।
जी हाँ, कौन करेगा इनकी हेल्प, अब ये आने वाला समय ही बताएगा। और मेरे ठीक पीछे आप देख सकते हैं ये डीसी ऑफिस है, जहां पर डीसी डोडा विकास शर्मा बैठते हैं, एडीसी डोडा बैठते हैं और ये पूरा परिवार जो है ग्यारह लोग हैं ये पूरे। और ये ये माता जी हैं इनकी और इनके दो बच्चे हैं और बाकी कौन कौन लोग हैं ये?
जी सर, ये मेरे भाई है, ये साथ में माँ है मेरी, बीवी है मेरी, एक भरजाई है, बाकी दो बच्चे मेरे भाई के हैं, पांच बच्चे मेरे साथ में। जी सर।
अच्छा, तो ये सारे बाकी सारे बच्चे आपके?
हाँ जी जी सर,
मुझे एक लड़की ये है सर।
बाकी सब मेरे बच्चे हैं सर।
चलिए, दो दिन हो चुके हैं डीसी ऑफिस के अंदर, ना कोई पूछने आया। पुलिस वालों ने इनको खाना खिलाया, सीआरपी वालों ने इनको खाना खिलाया, लेकिन एडमिनिस्ट्रेशन का कोई भी अफसर जो है इनको खाना नहीं खिला सका। या कोई बाहर की जो बड़े बड़े दावे करने वाले लोग हैं, एक फैमिली ये भी है, अगर पोस्टर लगाने से आपका भला हो जाता है, कम से कम इनका पेट भी भर दीजिए। रोज़ाना ये भी यहाँ पर नहीं होगा। चलिए, ये तो आने वाला समय ही बताएगा कि कितना सच्चाई है इनकी और जिस तरह से ये बैठे हुए हैं, कितनी ज़मीन इनकी हड़पी गई है। अगर मिलिटेंसी के दौरान में ये सब चीज़ें हुई है, कम से कम यहाँ के एडमिनिस्ट्रेशन को पूरे तरीके से देखना चाहिए, पूरा इनका डाटा निकालना चाहिए, पटवारी को बुलाना चाहिए। सीरियस मामला है, क्योंकि डीसी के ऑफिस के अंदर ये फैमिली पूरी बैठी हुई है। ऐसा नहीं है कि बाहर सड़कों से या किसी फाइलों में लगा लगा कर ये आपके पास आ रही है। कम से कम इन सब चीज़ों को ध्यान से देखना चाहिए और खूब बढ़ चढ़ कर शेयर कीजिए और अपने अपनी राय जो है ज़रूर रखिए। कम से कम आने वाले समय में किसी और के साथ ऐसा ना हो, ये तो आने वाला समय ही बताएगा कि आखिर इनके साथ हुआ क्या है। लेकिन एक कार्रवाई जो है बहुत ज़रूरी थी, कम से कम यहाँ के एडमिनिस्ट्रेशन को लेनी चाहिए। और इस Gujjar Family को जिस तरह से कहा जाता है कि Gujjar Family के लिए बहुत सारे पैकेज मिलते हैं, बहुत सारी चीज़ें मिलती हैं, कहाँ हैं वो सारी चीज़ें? कम से कम इनको एक घर बार मिल जाए, कम से कम ये दोबारा से उस जगह पे रह सकें। अब ये इन माता जी को ही पूछ लें या इनके जो बच्चे हैं इन्हीं को पूछ लें, कम से कम इनको बोलना तक नहीं आता जिस तरह से ये बोल रहे थे हमसे। और कल मेहराज दीन मलिक जो है डीडीसी कहारा के, उन्होंने यहाँ पर आंसू तक गिरा दिए थे इस परिवार के लिए और रो रहे थे कि इनकी हेल्प होनी चाहिए, कम से कम ये चीज़ें देखनी चाहिए और मीडिया को भी आकर इनकी कवरेज करनी चाहिए ताकि ये जिस तरह से हो रहा है ऐसा ना हो। अब आने वाला समय ही बताएगा और मैं पल पल की अपडेट जो है इनकी फैमिली की आप तक पहुंचाता रहूँगा, किस तरह से एडमिनिस्ट्रेशन डोडा जो है इनकी हेल्प कर रही है। फिलहाल देखते रहिए Jammu Parivartan. मैं विकास मन्हास, डोडा।